पाकिस्तानी टीम ने जैसे ही कुछ अच्छा करना शुरू किया वहाँ अब नया लफडा स्टार्ट हो गया है जी हाँ दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि पाकिस्तान के वाइट और कितित कोच गैरी करिस्टन ने रिजाइन दे दिया है जबकि उनका कॉंट्रैक्ट दो साल का था तो उन्होंने ऐसा क्यों किया इसके बारे में बात करते हुए बासित अली ने दिया बहुत ही शौकिंग इंफॉलेशन उन्होंने बताया कि कहानी तब शुरू हुई जब मुहमद रिजवान को पाकिस्तान का नया वाइट और कैप्टन बनाया गया गैरी करिस्टन एक अलग कैप्टन चाहते थे और उन्होंने टीम में एक और प्लेयर की मांग की को इंसिडेंटली ये दोलों ही टीम में नहीं है वह सोच रहा था कि शायद उसके पास फुल आथिरिटी हो भी हाना कि वो नहीं जानते कि पाकिस्तान में पीसीबी चेर्मेन को भी रातो रात पदला जा सकता है और इसके बाद पीसीबी ने एनॉंस किया कि जैसन गिलस पी पाकिस्तान वाइट पॉर्ड किर्केट के नए कोच होंगे दोस्तो आपका क्या सोचना है इस पर क्या गैरी करस्टन ने पाकिस्तान टीम छोड़कर सही डिसीजन लिया कमेंट करके जरूर बताए